नमस्कार फ्रेंड्स, मैं Suresh Kumar Kushwaha SKK Earth के इस खास यूट्यूब चैनल में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके लिए लेके आया हूं धरती के एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्राणी गुबरैले का एक बहुत ही प्यारा सा वीडियो।
हमारी धरती असंख्य खूबसूरत व उपयोगी जीवों से रची बसी है। इन सबके समवेत तालमेल से ही इस धरती पर जीवन अनादिकाल से चलता आ रहा है। उन्हीं में से एक ये गुबरैले यानी dung beetle हैं। डंग बीटल एक दूसरे पर निर्भर होने की एक बेहतरीन मिसाल हैं। ये धरती पर गोबर की वजह से ही जिंदा रहते हैं। ये ज़मीन पर पड़े यदा कदा गोबर यानी डंग के ढेरों में पलते बढ़ते हैं। ये गोबर की छोटी छोटी गोलियाँ बनाकर अपने बिलों में ले जाकर उसे मिट्टी में दबा देते हैं और फिर उस नर्म गोबर की गोली के अंदर अंडे रखते हैं। सड़ता हुआ गोबर अंडों को पनपने के लिए गर्मी व नमी देता है और साथ ही इसके बच्चों को पौष्टिक आहार भी देता है। गोबर की इन्हीं गोलियों को खाकर dung beetle के लार्वा बड़े होते हैं। गुबरैलों द्वारा गोबर की उन गोलियों को काफ़ी गहराई तक पहुंचा देने से भूमि का निचला हिस्सा भी उपजाऊ हो जाता है, जिसकी वजह से पेड़ पौधों की जड़ों को उचित पोषण मिलता है और वो अच्छे से फलते फूलते हैं। ये पेड़ पौधे माल मवेशियों तथा मनुष्य का आहार होते हैं। इतना ही नहीं, dung beetle खुद कई प्रकार की पक्षियों तथा सरीसृपों का आहार होते हैं। ऐसे में dung beetle हमारी आहार श्रृंखला का एक महत्वपूर्ण घटक हैं। इनकी कमी से हमारे इकोसिस्टम में काफ़ी बदलाव देखने को मिल सकता है, जिसके परिणाम काफ़ी भयंकर होंगे। पर आज पशुधन की कमी तथा जहरीले रसायनों के बढ़ते उपयोग ने इनकी संख्या में काफ़ी कमी लाई है। अगर ऐसे ही चलता रहा तो बहुत जल्द धरती का यह उपयोगी जीव इस धरती से लुप्त हो जाएगा। dung beetle यानी गुबरैलों की मजबूती की बात की जाए तो ये काफ़ी मजबूत होते हैं और ये अपने भार से लगभग सौ गुना से ज़्यादा भार उठाने में माहिर होते हैं। इनकी घ्राण शक्ति भी काफ़ी तीव्र होती है। ये ज़मीन पर पड़े गोबर की गंध को तीन चार किलोमीटर दूर से ही सूंघ लेते हैं और वहां पहुंच जाते हैं।
इस जीव की इन्हीं तमाम विशेषताओं के कारण आज दुनिया भर के तमाम वैज्ञानिक इस पर शोध कार्य कर रहे हैं। भविष्य में इन शोधों से अनेक चौंकाने वाले तथा मानवोपयोगी परिणाम आना लाजमी है। ऐसे में हमें इन जीवों की महत्ता को समझते हुए इन्हें बचाने का प्रयास करना चाहिए।